आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार तो इस प्रश्न में दिया है निम्न निश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। जीरो से समाकलन जीरो से pi theta sine square cos theta d theta. तो यहाँ हम क्या करेंगे, इसका मान निकालेंगे इस समाकलन का, तो इसको आई मान लेते हैं, जीरो से पाई तक है, ठीक है, थीटा साइन स्क्वायर थीटा और कितना है, cos theta है, डी थीटा है, ठीक है। तो इसको हमको क्या करना है, हल करना है, ठीक है। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे यहाँ पे, देखो यहाँ से हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, इसको बदल लेंगे किसके अंदर, साइन स्क्वायर थीटा है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम गुणधर्म लगाने की कोशिश करते हैं कि वो लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, ठीक है। तो गुणधर्म क्या होता है हमारे पास, इसको हम क्या कर सकते हैं, पाई माइनस थीटा से थीटा को पाई माइनस थीटा से क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं, ठीक है। तो पाई माइनस थीटा से बदल लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये पाई माइनस थीटा, ये कितना हो जाएगा यहाँ से हमारे पास में, ये कितना हो जाएगा, साइन पाई माइनस थीटा कितना हो गया, सेकंड जो है हमारे दूसरा चतुर्थांश है उसके अंदर चला जाएगा ये, ठीक है। तो दूसरे चतुर्थांश के अंदर चला जाएगा तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास, ये कितना बन जाएगा, साइन स्क्वायर, ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा ही रहेगा, ये ये कितना हो जाएगा, ये माइनस का cos theta हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका कुछ फ़ायदा नहीं मिलेगा हमको, ठीक है। तो सबसे पहला हम क्या करेंगे यहाँ पे, इसको हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे you and we से यानी कि खंडशः समाकलन से हम क्या कर सकते हैं, इसको अवकलित कर, समाकलित कर सकते हैं। तो इंटीग्रेशन जो है हमारे पास में ये है, तो हम इसको जो थीटा जो है यहाँ पे इसको माना, ठीक है, माना थीटा जो है वो कितना हो गया, यू जो है वो कितना हो गया, थीटा हो गया, ठीक है। और v जो है, v जो है वो कितना हो गया हमारे पास में, साइन स्क्वायर थीटा और cos theta हो जाएगा, ठीक है। तो अब u गुणा v खंडशः समाकलन जो है dx, ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, u को ऐसे कैसे छोड़ा और v जो है उसका हमने क्या कर दिया, अवकलन कर दिया x के सापेक्ष, ठीक है, माइनस यहाँ से अब इसका अवकलन कर दिया, ठीक है, इसका समाकलन कर दिया v का, ठीक है, और यहाँ पे u का अवकलन कर दिया और ये जो v है इसका क्या कर दिया हमने, समाकलन, और इस पूरे का क्या कर दिया हमने, फिर से क्या कर दिया, समाकलन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ अब हम क्या बोल सकते हैं, देखो यहाँ अब हम क्या बोल सकते हैं, i जो है वो कितना आ जाएगा, देखो अब u तो हमको ऐसे ऐसे कैसे रखना है, थीटा ही रखना है, ठीक है। इसका क्या कर देंगे, समाकलन कर देंगे किसका, sine square theta cos theta, और ये क्या हो जाएगा डी थीटा, और यहाँ पे लिमिट जो है वो कितनी लग जाएगी, जीरो से पाई तक की लग जाएगी, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। अब देखो माइनस ये हमारे पास में कितना हो जाएगा, समाकलन जीरो से पाई तक रखना है, ठीक है। थीटा जो है उसका क्या हो जाएगा हमारे पास में, देखो ये थीटा जो है उसका हम, इसका हम क्या करेंगे, थीटा का थीटा के सापेक्ष करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो अंदर है वो क्या है हमारे पास में, साइन स्क्वायर थीटा और cos theta इसका क्या करना है हमको समाकलन करना है और फिर उस पूरे का क्या करना है हमको और एक और बार समाकलन करना है, ठीक है। तो यहाँ से देखो सबसे पहले इसका समाकलन करते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास में समाकलन यहाँ पे किसका है, साइन स्क्वायर थीटा। देखो मैं आ, क्या करता हूँ, इसका समाकलन हमको क्या करना है, देखो इसका हमको समाकलन करना है साइन स्क्वायर थीटा और ये क्या हो जाएगा cos theta d theta, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले इसका हमको समाकलन करना है तो हम मान सकते हैं, माना साइन थीटा जो है वो क्या हो जाएगा हमारे पास में टी, तो यहाँ से cos theta d theta जो है वो किसमें चला जाएगा, डी टी में चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से समाकलन कितना आ गया, देखो यहाँ से साइन थीटा टी हो गया तो टी स्क्वायर और ये कितना चला जाएगा डी टी, ठीक है। तो इसका समाकलन करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, इसका समाकलन करेंगे तो टी की घात तीन बटा तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा साइन क्यूब थीटा बटा तीन आ जाएगा और प्लस का सी, ठीक है। अब देखो सी लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमको क्या करना है, निश्चित समाकलन करना है, सी तो वैसे भी हट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, एक बार के लिए हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे सी आया था, ठीक है। लेकिन वो क्या होगा, जो हम करेंगे लिमिट माइनस करेंगे, ठीक है, यानी कि हम ऊपरी सीमा माइनस निम्नतम सीमा करेंगे, उसमें ये क्या हो जाएगा, हट जाएगा, ठीक है। तो पहला जो है देखो ये थीटा तो हमारे पास में कितना रह जाएगा थीटा। अब देखो थीटा तो यहाँ पे कितना आ गया, थी सॉरी ये थीटा तो ऐसे कैसे ही है, साइन क्यूब थीटा बटा तीन है हमारे पास, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, इसकी लिमिट लग जाएगी जीरो से पाई और प्लस का सी है, वैसे इसको लगाने की जरूरत नहीं है तो मैं हटा ही देता हूँ इसको, ठीक है, क्योंकि ये दोनों माइनस होने वाला है वैसे भी, ओके। और ये जीरो से पाई और ये कितना हो जाएगा, अब देखो यहाँ पे साइन क्यूब थीटा बटा कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, डी थीटा आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या लगा सकते हैं, गुणधर्म है हमारे पास में, देखो अब यहाँ पे हमारे पास में गुणधर्म है आई जो है वो किसके बराबर है, जीरो से कितना होता है, जीरो से अगर यहाँ पे हमारे पास दो ए है, ठीक है, और एफ ऑफ एक्स जो है वो f of x d x है, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं इसको, इसको हम क्या लिख सकते हैं, अगर ये हमारे पास में क्या आ जाए, देखो अगर हमारे पास में ये कितना बन जाए, देखना अगर हमारे पास में ये कितना बन जाए, एफ ऑफ दो ए माइनस एक्स जो है वो किसके बराबर आ जाए, एफ ऑफ एक्स के बराबर आ जाए, ठीक है। एफ ऑफ दो ए माइनस एक्स जो है वो एफ ऑफ एक्स के बराबर आ जाए, तो हम इसकी जो सीमा है उसको क्या कर सकते हैं, आधा कर सकते हैं और दो से गुणा कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, जीरो से यहाँ पे जीरो से ए हो जाएगा, ठीक है, ये क्योंकि हम तो व्यापक बना रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद में अगर ये क्या हो गया, ऋणात्मक आ गया, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं एफ दो ए माइनस एक्स जो है वो किसके अगर इक्वल आ जाए, माइनस एफ ऑफ एक्स के इक्वल आ जाए, तब ऐसा होगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई, ये आई हो गया। अब इसके बाद देखो, इसके बाद में आई जो है वो किसके बराबर आ गया, पाई, और यहाँ पे साइन के साइन पाई रखेंगे, ठीक है, यहाँ पे तो जीरो बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो, फिर वापस से यहाँ पे कितना हो, जीरो माइनस जीरो बन जाएगा, ठीक है। अब माइनस यहाँ से जीरो से पाई बटा दो, यहाँ से कितना हो जाएगा? ज़ीरो से पाई बटा दो। अब यहाँ पे देखो ज़ीरो से पाई तक है, ठीक है। अब लेकिन हमको क्या करना पड़ेगा? इसको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम ऊपर चेक कर लेते हैं, देखो इसको यहाँ पे कि यहाँ पे हम इसको चेक कर लेते हैं। देखो एफ़ ऑफ़ यहाँ पे कितना हो जाएगा? दो पाई माइन पाई माइनस कितना हो जाएगा? एक्स, यानी कि साइन के अंदर कितना आ जाएगा? साइन क्यूब, यहाँ पे पाई माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो sine cube pi minus theta, ठीक है। तो पाई माइनस थीटा जो है साइन पाई माइनस थीटा यानी कि दू, दूसरे चतुर्थांश में चला गया, दूसरे चतुर्थांश में ये क्या होता है? धनात्मक होता है, ये इसको क्या लिख सकते हैं? साइन क्यूब थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? साइन क्यूब थीटा ही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये किसके बराबर आ गया? एफ़ ऑफ़ दो ए माइनस एक्स जो है वो एफ़ ऑफ़ एक्स के बराबर ही आ गया। तो यहाँ से कितना हो जाएगा? समाकलन ज़ीरो से पाई बटा दो, यहाँ पे दो से गुणा हो जाएगा, यहाँ पे साइन क्यूब थीटा बटा थीटा बटा कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कितना आ जाएगा? डी थीटा आ जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ से आई जो है वो किसके बराबर आ जाएगा? माइनस का दो बटा तीन, ठीक है, माइनस का दो बटा तीन। और यहाँ से देखो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको समाकलित कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे साइन इसको क्यूब है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? साइन स्क्वायर थीटा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा? यहाँ पे साइन थीटा आ जाएगा। अब देखो ये साइन स्क्वायर थीटा जो है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ? एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकता हूँ, और यहाँ पे डी थीटा हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई, आ, ये चीज़ समझ में आ गई यहाँ तक। अब देखो तो अब देखो यहाँ से अब मैं क्या कर सकता हूँ, वापस से cos थीटा को टी मान सकते हैं, तो यहाँ पे माइनस का यहाँ पे कितना हो जाएगा? साइन थीटा अवकलित करने पे डी थीटा बराबर किसके आ जाएगा? डी टी के आ जाएगा, ठीक है। तो ये किसमें चला जाएगा? डी टी में चला जाएगा। आ, तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, माइनस आ जाएगा, तो ये माइनस हम अंदर ले लेंगे तो यहाँ पे प्लस का हो जाएगा ये, ठीक है। तो ये साइन थीटा डी थीटा किसमें चला जाएगा? डी टी में। माइनस का साइन थीटा डी थीटा किसमें चला जाएगा? डी टी में, ठीक है। आ, तो यहाँ से देखो अब अब लिमिट भी चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो जब हमारा एक्स जो है, जब हमारा थीटा जो है, थीटा जो है वो जीरो की तरफ जाता है तो t जो है वो किसकी तरफ जा रहा है? एक की तरफ जा रहा है। और जब थीटा जो है वो हमारा किसकी तरफ जा रहा है? पाई बटा दो की तरफ जा रहा है, तो t हमारा जीरो की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो लिमिट क्या हो जाएगी? उल्टी हो गई लिमिट, तो जीरो से यहाँ से देखना ये दो बटा तीन है, यहाँ पे कितना हो गया? माइ एक से जीरो तक हो गई, ठीक है। तो एक से जीरो, यहाँ से कितना हो गया? एक माइनस टी स्क्वायर, और यहाँ से कितना हो गया? डी टी, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया? आई बराबर कितना आ गया? दो बटा तीन, एक से जीरो, ठीक है। यहाँ पे कितना हो गया? अब देखो अवकलन, इसका समाकलन कर देंगे तो t और माइनस टी क्यूब बटा तीन, और यहाँ पे जी, यहाँ पे कितना हो जाएगा? एक से जीरो तक हो जाएगा, ठीक है, एक से जीरो, ठीक है। तो यहाँ से देखो यहाँ पे आई जो है वो किसके बराबर हो जाएगा? दो बटा तीन, और यहाँ पे जीरो माइनस जीरो बटा तीन, ठीक है, और माइनस यहाँ से कितना आ जाएगा? दो बटा तीन, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे? दो बटा तीन एक रख देंगे, ठीक है। तो एक माइनस एक बटा तीन यानी कि यहाँ पे कितना आ जाएगा? दो बटा तीन, ठीक है। तो दो बटा तीन, दो बटा तीन ये कितना हो जाएगा? आई बराबर कितना हो जाएगा? माइनस का चार बटा तीन हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस का कितना हो जाएगा? दो दूनी चार बटा तीन, ठीक है। तो इसका मान क्या आ जाएगा? माइनस का चार बटा तीन आ जाएगा, ठीक है। तो यही किसका हो जाएगा आंसर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।